Hello everyone, myself Khan Nagma. बच्चों, आज मैं आपको Hindi की कविता पढ़ाने जा रही हूँ जिसका नाम है नीम। तो आइए बच्चों, हम कविता पढ़ते हैं। ना मैं डॉक्टर, ना मैं ओझा, ना मैं वैद्य हकीम, मैं तो केवल एक पेड़ हूँ, नाम है मेरा नीम। मेरी सूखी पत्ती डालो, ऊनी कपड़े अनाज बचा लो। सूखी पत्ती के धुएँ से मक्खी मच्छर दूर भगा लो। घनी पत्तियों के कारण शीतल है मेरी छाया, गर्मी और थकान मिटी जो मेरे नीचे आया। नहीं काटना मुझको तुम, मैं इतने सुख दे देता, सूरज की किरणों से मिलकर हवा शुद्ध कर देता। सूरज तारे धरती चांद की जब तक चले कहानी, हमेशा सबको सुख देने की है मैंने मन में ठानी। बच्चों, आपकी कविता की जो पहली पंक्ति है, ना मैं डॉक्टर ना मैं ओझा ना मैं वैद्य हकीम, मैं तो केवल एक पेड़ हूँ, नाम है मेरा नीम। नीम कह रहा है कि मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ और ना ही मैं कोई ओझा हूँ। ओझा का अर्थ होता है जादूगर, जो जादू करते हैं। ओके, तो यहाँ पर नीम कह रहा है कि मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ और मैं कोई ओझा भी नहीं हूँ और मैं कोई वैद्य हकीम भी नहीं हूँ। वैद्य हकीम का अर्थ ये है कि जड़ी बूटियों को भी औषधि से इलाज करने वाला वैद्य या डॉक्टर। यहाँ पर नीम का पेड़ कह रहा है कि ना मैं कोई डॉक्टर हूँ, ना मैं ओझा हूँ और ना ही मैं वैद्य हकीम हूँ, मैं तो केवल एक पेड़ हूँ और नाम है मेरा नीम। मेरी सूखी पत्ती डालो, ऊनी कपड़े अनाज बचा लो। सूखी पत्ती के धुएं से मक्खी मच्छर दूर भगा लो। यहाँ पर नीम कह रहा है कि अनाज पर मेरी सूखी पत्तियाँ डालोगे तो आपके अनाज की रक्षा होगी और ऊनी कपड़े यानी जिन कपड़ों का हम सर्दियों में उपयोग करते हैं, जैसे कि स्वेटर वगैरह, उन कपड़ों में भी अगर हम नीम की सूखी पत्तियाँ डालेंगे तो वो ऊनी कपड़े भी सुरक्षित रहेंगे। तो यहाँ पर नीम कहता है कि अगर आप सूखी पत्तियों।
को जलाओगे तो उनके धुएं से आपके घर पर जो मक्खी मच्छर हैं तो वो बहुत दूर भाग जाएंगे। बच्चों, ये नीम का पेड़ है, ओके। ये नीम का पेड़ कितना घना होता है, ओके। और जो इसकी छाया है, इसकी छाया कैसी होती है? शीतल होती है, ओके। जब लोग गर्मी से परेशान होते हैं तो मेरे पेड़ के नीचे आकर बैठते हैं, तो उनको छाया भी मिलती है और ठंडक भी मिलती है, तो इस तरह उनकी थकान भी मिट जाती है। बच्चों, इस पिक्चर में आपको दिखाई दे रहा है ना कि अगर आप नीम की सूखी पत्तियों को जलाओगे तो उनके धुएं से आपके घर पर जो भी मक्खी मच्छर हैं तो वो बहुत दूर भाग जाएंगे। बच्चों, इस पिक्चर में आपको दिखाई दे रहा है ना कि अगर हम ऊनी कपड़े यानी जिन कपड़ों का हम सर्दियों में उपयोग करते हैं, स्वेटर वगैरह, उन कपड़ों में भी अगर हम नीम की सूखी पत्तियां डालेंगे तो वे ऊनी कपड़े भी सुरक्षित रहेंगे। बच्चों, आपको ये पिक्चर में दिखाई दे रहा है ना कि अगर आप अनाज पर भी नीम की सूखी पत्तियां डालोगे तो आपका अनाज अच्छा रहेगा और बच्चों, वो अनाज खराब भी नहीं होगा। घनी पत्तियों के कारण शीतल है मेरी छाया, गर्मी और थकान मिटी जो मेरे नीचे आया। बच्चों, यहाँ पर नीम कहता है कि मेरी पत्तियाँ घनी हैं, इसलिए मेरी छाया कैसी है? शीतल है। इन दोनों इन दो पंक्तियों में नीम कहता है कि गर्मी और थकान मिटी जो मेरे नीचे आया। यहाँ पर नीम कह रहा है कि लोग जब गर्मी से बहुत परेशान होते हैं तो मेरे नीचे आकर बैठते हैं, तो इनको छाया भी मिलती है और ठंडक भी मिलती है, तो इस तरह उनकी थकान भी मिट जाती है। नहीं काटना मुझको तुम, मैं इतने सुख दे देता, सूरज की किरणों से मिलकर हवा शुद्ध कर देता। बच्चों, अभी नीम का पेड़ यहाँ पर कह रहा है कि मुझे नहीं काटना, मैं आप लोगों को बहुत सारे सुख देता हूँ, इसलिए मैं क्या करता हूँ, सूरज की किरणों से मिलकर हवा को शुद्ध कर देता हूँ, इसलिए मुझे नहीं काटना।
बच्चों, इस पिक्चर में आपको दिखाई दे रहा है ना कि नीम के पेड़ की छाया कैसी होती है, शीतल होती है, ओके। और जो लोग गर्मी से बहुत परेशान होते हैं तो नीम के पेड़ के नीचे आकर बैठते हैं तो उनको छाया भी मिलती है और उनको ठंडक भी मिलती है और इस तरह उनकी सारी थकान मिट जाती है। बच्चों, इस पिक्चर में आपको दिखाई दे रहा है ना कि नीम के पेड़ को नहीं काटना चाहिए, क्योंकि नीम का पेड़ हमें बहुत सारे सुख देता है और सूरज की किरणों से मिलकर हवा को भी शुद्ध कर देता है, इसलिए नीम के पेड़ को नहीं काटना चाहिए। सूरज तारे धरती चांद की जब तक चले कहानी, हमेशा सबको सुख देने की है मैंने मन में ठानी। बच्चों, यहाँ पर नीम का पेड़ कह रहा है कि सूरज यानी सूर्य, तारे, धरती और चांद की जब तक कहानी चलती है तब तक हमेशा सबको सुख देने की है मैंने मन में ठानी। तो इन पंक्तियों का अर्थ ये है कि जब तक सूरज, तारे, धरती, चांद की जब तक कहानी चलती रहेगी तब तक मैं सबको सुख देता रहूँगा, ये मैंने मन में ठान रखा है। ऐसा यहाँ पर हमें नीम का पेड़ कह रहा है। बच्चों, तो यहाँ पर नीम का पेड़ कह रहा है कि सूरज यानी सूर्य, तारे, धरती और चांद की जब तक कहानी चलती है तब तक हमेशा सबको सुख देने की है मैंने मन में ठानी। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको ये पोयम समझ में आई होगी। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Good bye.